करते हैं। ठीक है। अच्छा मुझे ज़रा एक मिनट दें, मैं ज़रा लैपटॉप का चार्जर लगा लूँ। ठीक है, वन मिनट। ओके जी, कंटिन्यू करते हैं। सही है। अब सबसे पहले देखते हैं imprest system. Money is continually paid out from petty cash. From time to time the cash is topped up so that it does not run out. There are several system for topping up. सही है। अब इम्प्रेस्ड अमाउंट के यहाँ से हमारे पास शुरू होती है। A petty cash box is started with a certain amount of cash. This amount of cash is known as the imprest amount. ठीक है, तो this should be enough to cover cash, to cover foreseeable petty cash expenses for let's say two और फोर वीक्स, जिसके लिए भी जो बिजनेस है वो टॉप अप कर रहा है। ठीक है, the aim is to avoid having to top up petty cash too often, but at the same time avoid having too much cash in the petty cash tin. मतलब कि इसके दो मेन मकसद हैं, एक तो ये कि बहुत ज़्यादा कैश भी ना हो पेटी कैश बॉक्स में, और दूसरा ये कि उतने ही बेसिकली पैसे हों जितने एक्सपेंसेस कवर कर सकते हैं। ठीक है, अब मैं आपको ज़रा एग्जांपल देता हूँ, कैलकुलेशन बेस से मैं आपको समझाता हूँ, फिर आप ये पढ़ भी सकते हैं। ठीक है, इम्प्रेस सिस्टम में क्या होता है कि एक ओपनिंग बैलेंस जो होता है, आपको पता है ओपनिंग बैलेंस हर चीज़ का, जैसे एसेट है ना हमारा, जैसे कैश थी ये भी पेटी कैश है, तो ओपनिंग बैलेंस का मतलब किस महीने के शुरू में लेट से हमारा बैलेंस था एक हज़ार। ठीक है, अब लेट से उसमें से एक्सपेंसेस जो है ना, जितने के वाउचर्स लिखे गए हैं, एक्सपेंसेस जो हैं वो लेट से कितना है आठ सौ। ओके, अब इस हिसाब से हमारा क्लोजिंग बैलेंस कितना आना चाहिए, दो सौ, राइट। हज़ार में से आठ सौ गए तो दो सौ हमारा क्लोजिंग बैलेंस आना चाहिए। अब आपने ये चीज़ गौर से देखनी है, आपने पहले भी पढ़ी होगी बट यहाँ पे थोड़ी और इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। इम्प्रेस सिस्टम में क्या होता है, हमेशा याद रखें जो री टॉप अप अमाउंट होती है ना, वो उतनी होती है जितने एक्सपेंसेस क्लेम हुए होते हैं। यहाँ मैं लिख भी देता हूँ इसका आसान लफ्ज़, आप मतलब एक सेंटेंस में इसको समराइज कर सकते हैं। तो इम्प्रेस सिस्टम में क्या होता है, top up amount is only the expenses that are minused. ठीक है, मतलब कि आसान लफ्ज़ों में अगर हम कह सकें तो हम ये कह सकते हैं, एक सेकंड यार।
that are minus ठीक है? अब देखें, होता ये है कि इम्प्रेस्ट सिस्टम में वही चीज़ सिर्फ़ री टॉप अप की जाती है जितने खर्चे हुए होते हैं, जितने बेसिकली कैश बाहर निकला होता है ना, वही री टॉप अप की जाता है, ठीक है? अब ये क्लोजिंग बैलेंस आ गया, महीने का एंड आ गया। अब हमने नया महीना शुरू करना है तो हम हज़ार से टॉप अप नहीं करेंगे, हम कितनी अमाउंट से करेंगे? वापस आठ सौ से इसको टॉप अप करेंगे। एड बैक कितना करेंगे? आठ सौ मतलब बैंक से आठ सौ निकालेंगे। अब लेट से दूसरे महीने में ये आठ सौ है ना, ठीक है? तो अब हमारा बैलेंस कितना हो गया? हज़ार। तो इसमें मेन गोल क्या होता है? एक और मैं चीज़ लिख रहा हूँ कि opening balance should be maintained ठीक है? हर महीने के शुरू में ओपनिंग बैलेंस को मेंटेन करना है, ये इसका मेन एम है। क्योंकि आप देख सकते हैं यहाँ भी अब ओपनिंग बैलेंस जो है नए साल का वो हज़ार ही हो गया। हर साल ही हज़ार ही होना चाहिए। लेट से नेक्स्ट मंथ हमारे एक्सपेंसेस कितने हुए हैं? चार सौ के, ठीक है? आठ सौ की नहीं हुए, चार सौ के हैं, ये एक्सपेंसेस हैं, ठीक है? तो इस दफ़ा अगर चार सौ के हैं तो हमारा क्लोजिंग बैलेंस कितना रह गया होगा? छः सौ का, राइट? तो इस केस में अगर हम इम्प्रेस्ट सिस्टम ही फॉलो कर रहे हैं तो हमें री टॉप अप वापस कितने पड़े करने पड़ेंगे? जितने के खर्चे हुए हैं, ठीक है? तो खर्चे कितने के हुए हैं? चार सौ के, चार सौ री इन्वेस्ट बैक कर दिए। तो आप देख सकते हैं ओपनिंग बैलेंस इसमें बार बार सेम आ रहा है, ओपनिंग बैलेंस इसमें मेंटेन होना चाहिए। इसको हम कहते हैं एक फ्लोट को हम मेंटेन कर रहे हैं इसके अंदर, ठीक है? ये हमारा इम्प्रेस्ट सिस्टम है। ये दो चीज़ें आपने इसमें याद रखनी है जो मैंने ऊपर लिखी हैं, ठीक है? अब फर्दर पढ़ते हैं इसको यहाँ से। Completed petty cash vouchers are then put into petty cash tin whenever money is taken out, ठीक है? Periodically amount of cash in the tin is topped up to the original imprest amount. Imprest amount हम किसको कह रहे हैं? जिसने शुरू में बताया हुआ है कि एक ओपनिंग बैलेंस जिससे शुरू कर दिया वही हमारी फिक्स्ड इम्प्रेस्ड अमाउंट बन गई। अब हमने हर साल हर महीने जो है हर पीरियड में ओपनिंग बैलेंस उसी पे ही मेंटेन करना है, ठीक है? When this happens, petty cash voucher in the tin should be taken out and filed somewhere else, ठीक है? The amount of cash required to top up the petty cash is therefore the amount of money taken out since the last time it was topped up. देखें यहाँ वही चीज़ लिखी हुई है एग्जैक्टली जो अभी मैंने आपको बताई है, लेकिन मुश्किल लफ्ज़ों के अंदर, ठीक है? तो मैंने आसान करके ऊपर लिख दी कि जितनी अमाउंट माइनस हुई होगी ना इन एक्सपेंसेस, जितने खर्चे निकले होंगे, जितने के वाउचर्स होंगे, तो वही अमाउंट हम री इन्वेस्ट बैक सिर्फ और सिर्फ करेंगे उस पीरियड के लिए, ठीक है जी? यहाँ तक समझ आ रही है आपको? क्लियर है? ये हमारा इम्प्रेस्ट सिस्टम था। ओके, क्लियर है आपको? अब्दुल्ला आवाज़ आ रही है आपको?
जी सर क्लियर है।
ओके ओके, सही हो गया, ठीक है। अब नेक्स्ट देखते हैं नॉन इम्प्रेस्ड, ठीक है? नॉन इम्प्रेस्ट सिस्टम में थोड़ा सा फ़र्क है यहाँ पे, ठीक है? यहाँ पे देखते हैं कि क्या चीज़ डिफरेंट है।
अब देखिए नॉन इम्प्रेस्ट सिस्टम में क्या है? Most petty cash system operate with an imprest system ज़्यादातर ऊपर वाले मेथड पे करते हैं because there is an inbuilt check to make sure cash is not stolen obviously opening balance एक ही मेंटेन किया जा रहा है ना उसमें तो एक ऑटोमेटिक चेक लग जाता है कि कोई चीज़ चोरी ना हो रही हो बीच में से। However, it is also possible to set up a system that is not an imprest system or simply pay a fixed amount of money into petty cash every so often. तो imprest system, non-imprest system जो है, जो अभी हम पढ़ रहे हैं, उसका ये मतलब है, जो ये मैंने यहाँ पे हाईलाइट किया। ठीक है? अब इसमें क्या हो रहा है, पहले मैं आपको न्यूमेरिकल गाइड कर देता हूँ। लेट से ओपनिंग बैलेंस हमने कितना किया? अगेन हज़ार। ठीक है, ओपनिंग बैलेंस हमने हज़ार किया। पूरे महीने के अंदर एक्सपेंसेस कितने हुए? लेट से सात सौ के। ठीक है, एक्सपेंसेस सात सौ के हुए। तो हमारा जो क्लोजिंग बैलेंस है इस केस में वो कितना रह गया होगा? तीन सौ। तो नॉन इम्प्रेस्ड अमाउंट जब हम री इन्वेस्ट बैक करेंगे, इसमें आपने हमेशा याद रखना है कि इम्प्रेस्ट सिस्टम से इस तरह मुख्तलिफ है कि हम एक्सपेंस जितने अमाउंट कटी होगी उसको री इन्वेस्ट बैक नहीं करेंगे, हम लोग इसमें जो है फिक्स्ड टॉप अप अमाउंट रखेंगे। इसमें क्या होता है, फिक्स्ड टॉप अप अमाउंट रखी जाती है। ठीक है, और नॉर्मली ये वही होती है जिससे ओपनिंग बैलेंस स्टार्ट किया जाता है। ठीक है, तो इस केस में अब देखें क्लोजिंग बैलेंस 300 आ रहा है, अगर हम इम्प्रेस्ट सिस्टम फॉलो करे होते ऊपर वाला तो 700 री इन्वेस्ट बैक करने थे, राइट। लेकिन क्योंकि नॉन इम्प्रेस्ट सिस्टम है, इसमें मैंने आपको क्या बता दिया कि इसमें टॉप अप अमाउंट जो हम हर महीने टॉप अप करेंगे वो फिक्स होएगी, सही है। और यहाँ पे ओपनिंग बैलेंस हज़ार था ना, हज़ार से शुरू किया था हमने, तो इसमें यह होगा कि हर महीने regardless of the closing balance, बेशक कोई एक्सपेंस ना भी कटाओ, अगर एक क्लोजिंग बैलेंस हज़ार भी आ रहा हो एज इट इज़, तो फिर भी हम लोग री इन्वेस्ट बैक किससे करेंगे, हज़ार से ही करेंगे, जिससे हमने ओपनिंग बैलेंस खोला था। ठीक है, ये नॉन इम्प्रेस्ट सिस्टम का मतलब है। तो अब एक तरह से बैलेंस किस पे चला जाएगा, तेरह सौ पे चला जाएगा। ठीक है, इसमें नुकसान ये होता है कि जैसे हमने पढ़ा कि Petty Cash का मेन एम ये है कि उतनी कैश रखें जितनी ज़रूरत है, तो इसमें एक तरह से वो चीज़ डिनाई हो रही है कि इसमें उतनी कैश नहीं रखी जा रही जितनी ज़रूरत है, ये तो वक्त के साथ साथ ज़्यादा होती जा रही है जो कि हमें नहीं चाहिए। ठीक है, for example suppose that organization thinks that petty cash expenditure should be 50 per week and it wants to top up petty cash every 2 weeks. So withdrawal from petty cash are made using procedure already described. A petty cash books could be set up and initial amount of $100 with it. यहाँ पे इसने ओपनिंग बैलेंस 100 ले लिया। Every 2 weeks, a further 100 would be drawn from the bank account and paid into the petty cash box. तो इसमें टॉप अप अमाउंट एक दफ़ा जो फिक्स आप कर देते हैं उसी अमाउंट से आप हर महीने इन्वेस्ट बैक करते हैं। ओके, ठीक है, ये इसके अंदर सारा प्रोसेस था। मैंने आपको यहाँ भी न्यूमेरिकल इन्फॉर्मेशन दे दी है और ऊपर वाले में भी अच्छा खासा एक्सप्लेनेशन दे दी है। ठीक है अब्दुल्ला, क्लियर है आपको ये दोनों मेथड्स? ये ही मेनली आपको एग्जाम में पूछे जाएंगे।
सर क्लियर माशाल्लाह।
ठीक है, ओके ग्रेट। अब लास्ट देख लेते हैं, एक दो छोटे छोटे टॉपिक्स रह गए, ठीक है, तो इसको भी देख लेते हैं एक दफ़ा, ठीक है, एक second. Okay, recording petty cash received. तो when cash is received into the petty cash box, it is normally cash being topped up to imprest amount, या फिर अगर नॉन इम्प्रेस्ड है तो उस पर भी। The petty cash bo-, uh, book will simply show the um, amount of cash that is being paid into the petty cash box and date of the receipt. ठीक है, यहाँ पे इसने एग्जांपल भी ली हुई है, ये भी बस नॉर्मल सा ही टॉपिक है, आपको समझ तो आ ही गया होगा कि पेटी कैश बुक में किस तरह की इन्फॉर्मेशन जाएगी, रिसीट्स में ये चीज़ आ रही होगी कि कितनी अमाउंट री इन्वेस्ट बैक हुई है, क्योंकि ऑब्वियसली जो पेटी कैश का प्लस है वो रिसीट्स में रिकॉर्ड हो रहा होगा, जो माइनस है वो पेमेंट्स में रिकॉर्ड हो रहा होगा। ठीक है, ये भी वही सिंपल चीज़ है। अब totalling the petty cash book, when entries have been made in the petty cash book, each of the columns of payment side must be total in order for the amounts to be posted to the general ledger. क्योंकि यही एक्सपेंस है ना एक कंपनी का, हमने ऊपर पढ़ा है, तो जो भी पेमेंट साइड का टोटल है वो हमें, अ, टोटल करके एक्सपेंस में जर्नल एंट्री पोस्ट करनी पड़ेगी। ठीक है, it is normally convenient to post transaction from petty cash book when petty cash is topped up. ठीक है, ओके, ये भी हो गया। इसके अलावा ये देख लेते हैं posting the petty cash book, ये इसकी डबल एंट्रीज हैं बेसिकली। ठीक है, अगर आप कैश इसके अंदर ला रहे हैं, ठीक है, अगर आप री टॉप अप करें पेटी कैश, अ, अकाउंट को, तो ऑब्वियसली डेबिट क्या होगा, पेटी कैश अकाउंट, क्योंकि ऑब्वियसली पेटी कैश एसेट है ना, ये कैश भी एसेट है, बैंक भी एसेट है, पेटी कैश भी एसेट है। क्रेडिट हम लोग करेंगे बैंक, क्योंकि बैंक से पैसे निकल रहे हैं और किसके अंदर आ रहे हैं, पेटी कैश अकाउंट के अंदर, तो डेबिट पेटी कैश हो जाएगा। ठीक है, अब अगर कोई एक्सपेंस पेमेंट्स है, अगर कोई पैसे बाहर जा रहे हैं इसके अंदर से, इसकी क्या एंट्री होएगी, credit petty cash account with total of payments, मतलब कि पेटी कैश को हम लोग क्रेडिट करेंगे, ठीक है, और डेबिट हम करेंगे एक्सपेंस को, जिस, जिस, जिस भी एक्सपेंस के हमने की हैं पेमेंट्स, एडमिन एक्सपेंसेस, स्टेशनरी जो भी है, और डेबिट हम लोग करेंगे सेल्स टैक्स अकाउंट। अब डेबिट सेल्स टैक्स हम क्यों करें, याद करें हमने कंपनी तो रजिस्टर्ड है ना, तो कंपनी ने जो भी एम्प्लॉय ने सेल्स टैक्स पे किया होगा वो तो उसने रिक्लेम बैक करना होगा, राइट, ऐसे ही है। तो इस केस में हम क्या करेंगे कि, अ, सेल्स टैक्स अकाउंट को डेबिट करेंगे एज इन इनपुट टैक्स, जो हमने इनपुट टैक्स पढ़ा था वो भी डेबिट होता था, तो ये इसकी हमारे पास डबल एंट्री बन जाएगी। ओके, सही है जी, ठीक है। अब आगे देख लेते हैं, ये भी जनरल लेजर की इंफॉर्मेशन है, ये भी आप पढ़ लीजिएगा, वही चीज़ें जो ऊपर हमने डिस्कस कर ली हैं, ठीक है। अब लास्ट जो टॉपिक है इसके अंदर पेटी कैश रिकंसिलिएशन, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि each time petty cashier pays out a sum of money, the petty cash box, uh, then this payment must be supported by valid authorised voucher. Her payment का वाउचर होना चाहिए। तो each petty cash voucher is in turn kept in petty cash box until petty cash box is due to be topped up with imprest amount. जब तक वो टॉप अप नहीं हो जाता तब तक हम कोई वाउचर इसके अंदर से नहीं निकाल सकते, ठीक है। अब cash and voucher at any point in time actual amount of cash in the petty cash box plus the voucher in the box should be equal to the starting amount of petty cash box. Obviously वही बात है कि ओपनिंग बैलेंस जो है और एक्सपेंसेस जो हैं ये दोनों अगर हम मिला दें, ठीक है, तो ये दोनों अगर हम मिला दें क्लोजिंग बैलेंस और एक्सपेंस, तो हमारे पास आंसर क्या आ जाएगा ओपनिंग बैलेंस का, वही ये चीज़ बता देगा, ठीक है। उसके अलावा यहाँ फिर से बड़ी सी एग्जांपल है जिसकी कोई तुक नहीं है यहाँ पे, और यस ये लास्ट है, ये देख लेते हैं। अगर कोई डिफरेंस आ रहा है, ठीक है, the reconciliation of cash and voucher showed that there was no differences rising, the cash plus the voucher total the imprest amount. However, in some instances when reconciliation is carried out there may be differences. Whenever a difference arises, this must be investigated immediately. फौरन इसको investigate, investigate करना पड़ता है, ठीक है। Possible reasons might be petty cash voucher being made out for incorrect amount. आपने वाउचर गलत अमाउंट का निकाला है लेकिन जो Petty Cash में से पैसे हैं फिजिकल कैश वो सही निकाले, ठीक है। Incorrect amount being paid into cash, ये भी हो सकता है, और मनी बीइंग स्टोलन, चोरी भी हो सकती है इसके अंदर से, ठीक है, जिसकी वजह से डिफरेंस आ सकते हैं। ठीक है जी अब्दुल्ला, हमारा टॉपिक कंप्लीट हो गया, ओके, और ये फाइनल इसके चीज़ें। अब हम ऐसा करते हैं कि छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ठीक है, और इसके फिर क्वेश्चंस की तरफ हम तकरीबन फाइव सिक्स मिनट्स के अंदर चलते हैं, ठीक है। ओके, अब सबसे पहला क्वेश्चन जैसे कि आप देख सकते हैं स्क्रीन पे इसका है क्वेश्चन 89, ठीक है, और इसमें ना आपके क्वेश्चंस बैंकिंग और Petty Cash के इकट्ठे ही दिए हुए हैं FA-1 की कैप्टन किट के अंदर, ठीक है। तो 89 से मेरे ख्याल है 108 तक है ये, तो तकरीबन इसके 19-20 सवाल हैं। जी बताएं।
हाँ, सर वो बीपी के किट के करे तो वो अच्छे होंगे।
बीपीपी कर लें, आपने की हुई है पहले? चलें सही है, ओके ओके नो इशू।
जी सर ये तो की हुई।
मैं एक सेकंड बीपी निकाल लेता हूँ, एक मिनट। अच्छा जी, यहाँ पे Petty Cash वाले ये हैं, यहाँ पे I think पांच ही सवाल हैं, तो इनको देख लेते हैं। 2.30, ओके, तो ये हमारे पास बीपीपी वाले सवाल, ठीक है, इनको देख लेते हैं, ठीक है। अच्छा, which of the following is an example, सबसे पहले देख रहे हैं हम 2.30, which of the following is an example of a payment which could be made out of petty cash, the petty cash float is $100, ठीक है। तो मतलब कि ये कहना चाह रहे हैं कि कौन सी ऐसी पेमेंट है जो समझ आती है स्मॉल एक्सपेंस है और हंड्रेड डॉलर्स का उसने ओपनिंग बैलेंस बताया, कौन सी ऐसी पेमेंट है जिससे हो सकती है, ठीक है। नंबर ए पहले पढ़ते हैं, Payment of an employee's parking fine whilst on company business, ठीक है, तो ये कंपनी बिजनेस के अंदर ही प्रीमिसेस में हुआ है, तो ऑब्वियसली ये हो सकता है एक तरह से, क्योंकि है भी हंड्रेड डॉलर्स के अंदर और एक तरह से दिया भी एम्प्लॉय नहीं है, तो बिजनेस की वजह से हुआ है ये एक तरह से, ठीक है। परचेज ऑफ कॉन्क्रीट मिक्सर, ये तो पूरी मशीन है, ये पेटी कैश से क्यों परचेज होएगी, ठीक है। First instalment of lease agreement fifteen dollar per month for office equipment, तो ये तो लीज एग्रीमेंट की पेमेंट है, ये भी पेटी कैश से क्यों होगी, ये तो प्रॉपर एक बिजनेस का एक्सपेंस है, ये तो अकाउंट कोड से ही होनी चाहिए, ठीक है। Purchase of postage stamp, yes ये भी हो सकता है, क्योंकि नॉर्मली ये किसके लिए होता है, स्मॉल आइटम्स, स्टेशनरी स्टैम्प्स, इस तरह की चीज़ें, ठीक है। अब अगर पच्चीस डॉलर देखा जाए तो हंड्रेड डॉलर के हिसाब से थोड़ी अमाउंट ज़्यादा लगती है, ठीक है। तो और ये है भी पार्किंग फाइन, तो हो, हो सकता है एम्प्लॉय की अपनी गलती की वजह से हुआ, ठीक है। तो that means इसका जो सही, सबसे सही वाला मुझे लग रहा है ऑप्शन डी है कि जो पोस्टेज स्टैम्प्स हैं सेवन पॉइंट फाइव सेवन के, ये पेटी कैश से परचेज हो सकते हैं। ओके, ठीक है। अब टू पॉइंट थ्री वन देखते हैं, ये वाला petty cash imprest is five hundred dollar, कौन सा अमाउंट, कौन सा मेथड यूज हो रहा है, इम्प्रेस्ड सिस्टम, ठीक है। A spot check by the auditor of petty cash revealed cash in hand of forty five dollar, ठीक है, कि अभी कैश स्टिल मौजूद है कितना हमारे पास, 45 का। In addition valid vouchers to the value of three ninety five dollars were produced by the cashier, मतलब कि इतने वाउचर्स इसमें से कटे हुए हैं, ठीक है। How much cash is missing, yes ये भी बहुत आसान है, ठीक है। तो ऑडिटर वो होते हैं आपको पता है जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स चेक करते हैं, ठीक है, क्योंकि कोई गलती तो नहीं हुई फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में, इंडिपेंडेंट लोग होते हैं, ठीक है। तो ओपनिंग बैलेंस अगर 500 है, ठीक है, और अगर हमारे पास जो एक्सपेंसेस जितने खर्चा हुआ है वो 395 है, ठीक है, तो अगर इसको हम माइनस करें हम तो ये आता है 105, ठीक है। 105 इस हिसाब से 500 ओपनिंग बैलेंस और 395 के खर्चे इस हिसाब से हमारे पास 105 होने चाहिए, लेकिन ऑडिटर साहब तो कह रहे हैं जी 45 डॉलर है हमारे पास सिर्फ कंपनी में, तो आप देख सकते हैं 105 का और 45 का, ठीक है। तो यहाँ पे पूछा है कितना कैश मिसिंग है इसमें से, तो 105 को 45 से कंपेयर करें, क्या डिफरेंस आता है, 60 डॉलर्स का। दैट मीन 60 डॉलर का कैश मौजूद नहीं है, हमें नहीं पता होगा, ठीक है। तो ये कैश मिसिंग है, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, सही है। सिंपल क्वेश्चन है, कुछ भी डिफिकल्ट नहीं है यहाँ पे। 2.32 देखते हैं। Your company has a petty cash imprest of 750, again कौन सा मेथड यूज हो रहा है, इम्प्रेस्ड अमाउंट, ठीक है। This is to be increase to 800 dollar, ठीक है, ठीक है, मतलब कि अभी फ्लोट हमारा 750 पे मेंटेन हो रहा है, बट हम चाह रहे हैं कि वो 800 पे इंक्रीज हो जाए, ठीक है। At the end of the month the cash in hand of 57, there was cash in hand of 57 and receipt and vouchers total 673 dollars, ठीक है। In addition the cash box contained an IOU from member of staff of twenty dollars. How much cash is withdrawn from the bank to restore and increase the imprest? ठीक है, अच्छा मुझे एक सेकंड ज़रा दें, मुझे एक मैसेज आया है, मैं ज़रा उसको रिप्लाई कर लूँ, जस्ट वन मिनट।
अच्छा जी sorry coming back to the question. अब देखें इसमें जो है बेसिकली दो तीन तरह की इन्फॉर्मेशन हमें दी हुई है, ठीक है। अब एक तो इम्प्रेस्ड अमाउंट हमें ओपनिंग बैलेंस बता दिया है, ये जो आठ सौ है इस पर इसने इंक्रीज करना है, ठीक है। तो यहाँ पे बताया पे कि कैश इन हैंड 57 है, मतलब सब माइनस करने के बाद भी। Receipts and voucher total 673, मतलब कि जो खर्चे इसमें से एक्चुअली निकले हैं वो 673 के हैं। तो हम क्या करेंगे, 750 में से 673 माइनस करेंगे तो एक तरह क्लोजिंग बैलेंस आ जाएगा, लेकिन और भी इंफॉर्मेशन दी हुई है। अब देखें ये चीज़ आपने शायद पहले देखी हो आई ओ यू, ठीक है, लेकिन ये बुक में नहीं है। ये होता क्या है कि बहुत आसान सा लफ्ज़ है, ठीक है, जो इसकी प्रोनाउंसिएशन है ना उसी तरह हम इसको लेते हैं। सबसे मज़े की बात ये आई ओ यू जो है ना, इसको हम इंग्लिश में कहते हैं आई ओ यू, ठीक है। आई ओ यू का मतलब है कि मैंने आपको पैसे देने हैं, ठीक है, और ये बात यहाँ पे कौन करे, एम्प्लॉय कर रहा है, ठीक है। मतलब कि हो सकता है Petty Cash में से फौरी तौर पे हमने, हो सकता है पेटी कैशर ने कुछ पैसे निकाल के एम्प्लॉय को दे दिए हों, ठीक है। अब एम्प्लॉय कह रहा है आई ओ यू मैंने आपको पैसे वापस करना है, ये Petty Cash को कह रहे हैं एम्प्लॉय, ठीक है। और ये कितना है 20, तो ये जब भी आएगा तो इसके अंदर ये ऐड होएगा एक तरह से, क्योंकि हमारा एसेट एंड रिसीवेबल है, ठीक है। तो how much cash is withdrawn from the bank to restore and increase the imprest, ठीक है। तो हो क्या रहा है यहाँ पे कि पूछा है कि कितना कैश बैंक से अब रिस्टोर होएगा और इम्प्रेस्ड अमाउंट को हम लोग इंक्रीज यहाँ पे करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे दो अमाउंट्स हैं, एक 750 है और एक है 800, ठीक है। इसको ना एक सेकंड ज़रा आंसर से देखते हैं इसने क्या किया है, क्योंकि मुझे कंफर्म नहीं है साढ़े सात सौ हम यूज़ करेंगे या 800, 2.32, वन सेकेंड। अच्छा ये तो मिक्स्ड बैंक वाले हैं। अच्छा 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 सही। देखें यहाँ से एक चीज़ क्लियर हो गई है, मैं आपको शेयर करता हूँ स्क्रीन। देखें यहाँ पे इसका आंसर है, ठीक है। ओरिजिनल फोर्ट हमारा क्या है 750 ओपनिंग बैलेंस, ठीक है। बैलेंस इन हैंड कितना है 57, ठीक है। अब आई ओ यू यहाँ से माइनस क्यों हो रहा है, पहले मैं समझ रहा था प्लस होएगा, एक्चुअली माइनस ही इसीलिए हो रहा है क्योंकि ये ऐसा कैश है जो कि हमने एम्प्लॉय को दिया होगा तो फिर ही रिसीवेबल बना होगा ना, एम्प्लॉय कह रहा होगा आई ओ यू, ठीक है। तो इसका ये मतलब है कि ये एम्प्लॉय हमें कह रहा है कि हमने आपको देने, तो ये पैसे कटे हुए हैं लेकिन ये इसके अंदर खर्चों में शामिल नहीं है ये, ठीक है। लेकिन यहाँ पे लग रहा है कि 673 का हमारा एक्सपेंडिचर है एक तरह से, ठीक है। और इंक्रीज इन फ्लोट यहाँ पे कितना है, सेवन फिफ्टी से एट हंड्रेड हमने जाना है फिफ्टी डॉलर का, ठीक है। तो amount to be reimburse finally हमारे पास कितनी है, 723 की, ठीक है। अब ये किस तरह हुआ है, हमेशा याद रखें जो एक्सपेंडिचर है ना, वापस अगर मैं क्वेश्चन पे जाऊँ, एक सेकेंड, ये जूम आउट हो गया, 2.32 था ना ये। मैं आपको मेन यहाँ पे रूल्स बताता हूँ जो आपको एग्जाम में काम आएंगे। तो ये आप देख रहे हैं यहाँ पे हमारे पास जो आई ओ यू लिखा हुआ है, ठीक है, इसका जो फाइनल ट्रीटमेंट है वो ये है कि जो 673 के खर्चे लिखे हैं इसमें ये चीज़ शामिल होगी, कभी भी आपने अलग से इंक्लूड या माइनस नहीं करनी, ठीक है, क्योंकि एक तरह से हमने एम्प्लॉय को एक तरह से लोन दिया होगा बीस डॉलर का Petty Cash बॉक्स में से, ठीक है, हम यहाँ पे कंपनी है, तो इस केस में क्या होगा 673 में इंक्लूडेड होगा क्योंकि यही तो खर्चा है ना और ये इसमें इंक्लूडेड है। तो एग्जामिनर ने जस्ट यहाँ पे अलग से इसलिए लिखा हुआ है ताकि कंफ्यूज कर दे स्टूडेंट को, ताकि वो अलग से ऐड कर दे, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, वही चीज़ करेंगे, six seven fifty minus six seventy three, तो ये आता है हमारे पास 77, ठीक है, राइट, ऐसे ही है। और इसमें अब क्या होगा कि यहाँ पे आप देखें हमारे पास एक्चुअल जो कैश इन हैंड है वो 57 का है, ठीक है, तो इसका एक तरह से इफेक्ट इंक्लूड हो गया। तो हम क्या करेंगे, एक तो 673 के खर्चे हैं, ठीक है, और इसमें क्या ऐड कर देंगे, क्योंकि रीइम्बर्स हमने ढूंढे है ना, जो अमाउंट रीइम्बर्स होनी है, रिस्टोर होनी है, तो 673 में 50 ऐड करेंगे तो क्या आएगा 723, और ये इसका करेक्ट आंसर है, 723 ही हम लोगों ने रिस्टोर करने हैं बैंक से। ओके, सही है, तो इसका ऑप्शन ए जो है यहाँ पे करेक्ट होगा, ठीक है। क्लियर है आपको क्वेश्चन समझ आ गया ये?
जी सर।
ओके, एक सेकंड दें बस मुझे। ओके, अब नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन, ठीक है। नेक्स्ट वाला हमारे पास कौन सा, 2.33, ठीक है। A petty cash purchase is made costing 79.2 inclusive of sales tax of twenty dollars, तो सॉरी ट्वेंटी परसेंट, तो ये जो अमाउंट हमें दी हुई है ये इंक्लूसिव अमाउंट है, ठीक है। Which of the following entries is correct, तो अब हमें क्या करना पड़ेगा, पहले इसका टैक्स हमें अलग से निकालना पड़ेगा। तो 79.2, तो अगेन वही जो सेल्स टैक्स वाली नॉलेज मैंने आपको दी थी, तो अगर ये अमाउंट इंक्लूसिव है तो इसका मतलब ये 100% अमाउंट नहीं है, कौन सी अमाउंट है, 120% अमाउंट है। तो हम उसको डिवाइड किससे करेंगे, 120 से, और चाहिए हमें क्या चीज़ इसकी, सिर्फ सेल्स टैक्स चाहिए, क्योंकि टैक्स हमने अलग से डेबिट करना होगा ना इसमें, जैसे हमने एंट्री पढ़ी है, ठीक है। तो 79.2 divide by 120 into 20, तो ये आता है जी तेरह अशारिया दो थर्टीन पॉइंट टू का इसमें टैक्स आता है, ठीक है। तो होगा क्या कि अब नॉर्मल एक्सपेंस हमारा कितना है यहाँ पे? Seventy nine point two minus thirty nine thirteen point two एक minute seventy nine minus thirteen ये आता है सिक्सटी सिक्स तो हमारा जो एक्सपेंस है, खर्चा है सिक्सटी सिक्स का है, इसमें टैक्स थर्टीन पॉइंट टू का है और कैश टोटल हमारे पास जाएगी, ठीक है। तो हम क्या करेंगे I think debit cash sorry debit expense sixty six debit sales tax thirteen point two क्योंकि इनपुट टैक्स है, और क्रेडिट कैश कितना होगा सेवेंटी नाइन पॉइंट टू क्योंकि ये टोटल हमारी जेब से जा रहा होगा, ठीक है। दैट मीन्स ऑप्शन ए ही हमारा यहाँ पे करेक्ट बनेगा, ठीक है। वेरी सिंपल ये भी देख लेते हैं two point three four which of the following items will not appear on a petty cash voucher voucher पे कौन सी चीज़ नहीं आएगी, ठीक है। Purpose of the expenditure and details तो ये तो आई थिंक आती हैं कि, किस किसी हद तक। Name and signature of petty cashier ये भी आता है, ठीक है। Name and signature of recipient ऐसा तो हमने कुछ नहीं पढ़ा, ठीक है। एक सेकंड एक second name and signature of person authorization वाला तो आता है राइट ये तो हमने देखा है, ठीक है। Name and signature of recipient ठीक है। यस देखें रिसिपिएंट का भी आता है। रिसिपिएंट वो जो ले रहा है पैसे, ठीक है। ये वाला जो है ना सेकंड वाला सेकंड वाला नहीं आता name and signature of petty cashier क्योंकि हो सकता है हर केस में पेटी कैशर जो है अप्रूव ना करे ऑथराइजेशन के लिए कोई मैनेजर हो सीनियर मैनेजर ठीक है। तो यहाँ पे ऑथराइजिंग वाला, ठीक है पर्सन ऑथराइजिंग हो सकता है हर केस में पेटी कैशर ना हो पेटी कैशर का स्पेसिफिकली अलग से साइन नहीं आता यहाँ पे, ठीक है। तो बी ऑप्शन इसमें गलत है ए भी आता है, क्योंकि पर्पज लिखा होता है इसमें सपोर्टिंग डॉक्यूमेंटेशन लगी होती है। ओके ठीक है अब्दुल्ला तो हमारा टॉपिक कंप्लीट हो गया। 2.35 जो है ये बैंक रिकंसिलिएशन का है, ठीक है, ये इससे रिलेटेड नहीं है। तो अब आप बीबीपी किट भी काइंडली प्रैक्टिस करें, ठीक है, और जो टॉपिक्स हम पहले पढ़ चुके हैं, हमारा सिर्फ और सिर्फ एक टॉपिक रह गया अभी तक एंड देन इंशाल्लाह will be done with the syllabus. वो टॉपिक हम कल इसी सेम टाइम पे कर रहे होंगे, ठीक है अब्दुल्ला, क्लियर है सारी चीज़ें, कोई इशू यहाँ तक, कोई क्वेश्चन?